नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं father of liberalism यानी उदारवाद के पिता John Locke की बायोग्राफी और इनकी फिलोसॉफी के बारे में। तो दोस्तों, अगर यूरोप की बात की जाए तो एज ऑफ enlightenment का जो दौर था, जो रफली माना जाता है वैसे तो फिफ्टीन सेंचुरी से नाइनटीन सेंचुरी तक ही चला है enlightenment का जो दौर है वो, लेकिन जो इसका मेन कोर टाइम था वो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में था। उस एज ऑफ enlightenment के दौर में बहुत बड़े-बड़े फिलोसोफर्स हुए यूरोप में, जैसे कि इमैनुअल कांत हैं, रूसो हैं, मॉन्टेस्क्यू हैं, वोल्टायर हैं। उन्हीं नामों में से एक बहुत बड़ा नाम था John Locke का। John Locke बहुत ही महत्वपूर्ण फिलोसोफर्स हैं और इनके जो राजनीतिक विचार हैं वो इतने महत्वपूर्ण हैं कि आने वाले समय में John Locke के बाद भी बहुत बड़े बड़े आंदोलनों में, जैसे कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन है, अमेरिकी रिवॉल्यूशन है, उसके बाद जो नई सत्ता बनी, नया जो संविधान बना, चाहे अमेरिका का बना हो चाहे फ्रांस का बना हो, वहाँ पे John Locke के आइडियाज़ को अपने संविधानों में लोगों ने जगह दी। तो liberalism के पिता कहे जाते हैं। ह्यूमन राइट्स के बारे में, ह्यूमन बीइंग का जो नेचुरल राइट है उसके ऊपर इन्होंने बहुत जोर दे के बात की है। तो इन सभी की वजह से John Locke को बहुत महत्व दिया जाता है। पूरे के पूरे जो वेस्टर्न फिलोसोफर्स हैं उनके अंदर इनका एक बड़ा ओहदा है। तो इनके बारे में आज हम बात करेंगे, इनके पर्सनल लाइफ, इनकी बायोग्राफी के बारे में भी बात करेंगे और इनकी इनका जो दर्शन है उसके बारे में भी बात करेंगे कि इन्होंने राजनीतिक विचारों में इन्होंने क्या कहा, रिलीजन के ऊपर इनका क्या ओपिनियन था, उसके अलावा जो ह्यूमन बीइंग का जो नेचुरल राइट है उसके ऊपर ये क्या कहते थे, स्टेट ऑफ नेचर, ये सब जो फिलोसॉफी इन्होंने दी उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। John Locke कौन थे? अगर आपसे सिर्फ एक ही कोई जवाब पूछे कि John Locke कौन थे, थोड़ा सा आपको ब्रीफली इसके बारे में बताना हो तो सत्रहवीं शताब्दी में 1632 से 1704 के बीच में रहे, इंग्लैंड में पैदा हुए। इनको father of liberalism कहा जाता है और इस दौर के ये सबसे इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल फिलोसोफर्स में से माने जाते हैं। इस दौर के क्या पूरे मॉडर्न पीरियड के सबसे महत्वपूर्ण फिलोसोफर्स में से एक हैं। इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण जो काम किया वो लिखी इन्होंने two treatise on government. Government के ऊपर सरकार क्या है, उसका फंक्शन क्या है, किस तरीके से उसको काम करना चाहिए, उसके ऊपर इन्होंने दो ट्रेटाइज लिखी। दोनों में अलग अलग इनके ओपिनियन थे, एक अर्ली टाइम में लिखी थी, एक बाद में लिखी थी। तो उनमें भी काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आगे चल के इन्होंने मैच्योर अवस्था में क्या कुछ चेंज देखा अपनी लाइफ में, उसकी वजह से वो भी देखता है। उसके अलावा इन्होंने जो सबसे इंपॉर्टेंट बात की वो ह्यूमन बीइंग के एक नेचुरल नेचुरल राइट की बात की और इन्होंने कहा कि man are natural free and equal against the claim that God had made all people naturally subjected to do the monarch. पहले एक धारणा थी देखिए मैंने क्या कहा, एज ऑफ enlightenment के दौर में ये पैदा हुई और एज ऑफ enlightenment से पहले का जो एरा माना जाता है उसको कहा जाता है डार्क एज। डार्क एज का जो समय था लगभग फिफ्थ सेंचुरी से फोर्टीन सेंचुरी के बीच का जो समय था, इसको माना जाता है यूरोप में डार्क एज। डार्क एज इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस समय यूरोप में कुछ बड़े स्तर पे कुछ भी ए, मतलब enlightenment नहीं हुआ, यहाँ पे लोगों का कोई विकास ही नहीं हुआ, बौद्धिक तौर पे ये लोग पीछे चले गए। यूरोप पहले ज़्यादा समृद्ध था, ज़्यादा बेहतर था अगर बात की जाए मेंटल स्तर पे। तो इस समय में क्या हुआ, इस समय चर्च का प्रभाव था पूरे, इस समय पे चर्च का बहुत ज़्यादा प्रभाव था। जो चर्च कहता था वही मानना पड़ता था, कोई आदमी उसके ऊपर रीजन नहीं कर सकता था, उससे सवाल नहीं कर सकता था कि ऐसा क्यों कहा गया है। क्यों? क्योंकि चर्च को माना जाता था कि वही एक तरीके से ईश्वर का रिप्रेजेंटेटिव है और ईश्वर ने जो बात कही उसको इंटरप्रेट चर्च करेगा, तो चर्च को तो चैलेंज ही नहीं किया जा सकता। लेकिन ये जब समय ख़त्म हुआ डार्क एज, उसके बाद ये enlightenment का जो दौर आया, तो यहाँ के जो फिलोसोफर्स थे, जो भी इंटेलेक्चुअल्स थे, वो सवाल करते थे, वो पूछते थे कि आप जो कह रहे हैं वो किस आधार पे कह रहे हैं। तो उसी में से John Locke ने क्या कहा कि ये जो बात कही जाती है, जो चर्च के लोग भी कहते हैं और जो मोनार्क खुद भी कहता है कि एक राजा कहता है ना कि धरती के ऊपर जो राजा है वो उस एरिया पे भगवान का प्रतिनिधि है, इसीलिए उसको भेजा गया है तुमको गवर्न करने के लिए, तुमको रूल करने के लिए। तो इस आइडिया के बिल्कुल खिलाफ थे John Locke और वो कहते थे कि ह्यूमन बीइंग तो नेचुरली फ्री है, वो उसको ऊपर किसी को एक तरीके से रूल करने का नेचुरल राइट तो किसी को मिला ही नहीं है। ईश्वर ही सिर्फ अपने लोगों को गवर्न कर सकता है, लेकिन ईश्वर डायरेक्टली जब तक सामने नहीं आता तो आप कैसे कह सकते हैं कि आप उसके प्रतिनिधि हैं, आप ये इस बात को प्रूव कीजिए। तो इस तरीके की बातें की जो कि बहुत ही रीजन के ऊपर बेस्ड थी, बहुत ही एक तरह से रैशनलिटी के ऊपर बेस्ड थी। इसीलिए देखिए फ्रेंच रिवॉल्यूशन का जब मैंने वीडियो बनाया था तब मैंने एक बात आपको कही थी कि वहाँ पे John Locke की इस बात को काफ़ी महत्वपूर्ण महत्व दिया गया। जो बुर्जवासी थे वहाँ के, वो कहते थे कि इतने समय से ये राजा हमसे ये कहता आ रहा है कि हम, मैं राजा तुम पे इसलिए हूँ क्योंकि ईश्वर ने मुझे अपॉइंट किया है तुम पे रूल करने के लिए। लेकिन अब वो उससे चैलेंज करने लगे इस बात को कि ये बात बिल्कुल भी निराधार है, इसका कोई आधार नहीं है। उसके बाद बात आती है John Locke ऐसी ऐसी बातें करते थे, उन्होंने कंसेंट की बात की। कंसेंट की जो थ्योरी है वो मैं आगे आपको बताऊंगा ही। इस कंसेंट में उन्होंने कहा कि ह्यूमन बीइंग के, हर एक इंसान के तीन तो नेचुरल राइट हैं, इनएलाइनेबल राइट्स इनको कहा कि जिनको कोई छीन ही नहीं सकता। ईश्वर ने आपको दिए हैं, नेचर ने आपको दिए हैं, ये राइट्स आपसे कोई भी नहीं सेपरेट कर सकता, ना आपका रूलर कर सकता है, ना आपका कोई पड़ोसी कर सकता है, ना आपका माता पिता, कोई भी नहीं कर सकता। ये तीन राइट क्या हैं? लाइफ, लिबर्टी और स्टेट प्रॉपर्टी। लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी, पोजेशन, तीनों चीज़ें। प्रॉपर्टी की बात करने वाले पहले फिलोसोफर थे। देखिए लाइफ और लिबर्टी की तो बहुत लोगों ने कहा कि लाइफ तो सबका नेचुरल राइट है ही, उसको तो कोई छीन नहीं सकता, लेकिन लाइफ को भी छीना जाता था और अभी तक छीना जाता है कि जहाँ भी रूलर जिसकी पावर है जिसके पास, तो उसको पनिशमेंट के तौर पे लाइफ उससे छीनी जा सकती है, छीनी जाती है। लिबर्टी अलग अलग जगह पे हर एक देश में अलग अलग स्तर पे लिबर्टी होती है, और स्टेट प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी का अधिकार भी सब जगह अलग अलग तरीके का होता है। लेकिन John Locke के हिसाब से ये तीन राइट ऐसे हैं जो कि हर व्यक्ति को नेचुरली मिले हैं और इनको छीनना नहीं जाना चाहिए। और ये आइडिया जो है वो बहुत ही डीपली इन्होंने इन्फ्लुएंस किया, स्पेशली फ्रेंच और अमेरिकन रिवॉल्यूशन को। हालांकि आगे चल के रशियन रिवॉल्यूशन जैसे रिवॉल्यूशन, हर एक आंदोलन जहां पे बड़े स्केल पे होगा तो John Locke के आइडियाज़ कहीं ना कहीं उसमें आएंगे। उसके अलावा इन्होंने एक ऐसे लिखा था, ऐसे concerning, concerning human understanding, human understanding के ऊपर इन्होंने एक ऐसे लिखा जिसमें इन्होंने कहा कि ह्यूमन बीइंग जो है वो तो क्या है, एक ब्लैंक पेज है, एक कोरा कागज़ है शुरुआत में। उसका धीरे धीरे उस पर अगर नॉलेज और उसके चीज़ों को एक्यूमुलेट किया जाएगा एक्सपीरियंस के थ्रू ही, तभी वो चीज़ों को समझेगा। अगर उसको कुछ सिखाया ही नहीं जाएगा और वो कुछ चीज़ों को सीखेगा ही नहीं, एजुकेशन ही नहीं लेगा, तो वो हमेशा कोरा कागज़ ही रह जाएगा। और उसको किस तरीके से ढाला जाता है इसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसका आगे आने वाला समय और उसके विचार कैसे होने वाले हैं। तो इस तरीके के विचारों को John Locke ने समाज को दिया, जिसकी वजह से उनको याद किया जाता है। उनकी एक बहुत ही अच्छा सा वो है कोट है, देखिए क्या कहते हैं, there is a frequency more to be learn from a unexpected question of a child than the discourse of man. एक जो बच्चा, एक छोटा बच्चा जो आपसे एक एकदम मासूमियत से जो सवाल पूछता है ना, अनएक्सपेक्टेड, हमने कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा सवाल भी पूछेगा। बहुत मासूम से सवाल होते हैं, लेकिन जब आप उन सवालों के बारे में सोचेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, सही सवाल तो यही कर रहा है। बड़े रीजनेबल वो क्वेश्चंस होते हैं और उससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, बहुत कुछ सीख सकते हैं जितना कि आप दूसरी चीज़ों से भी नहीं सीख सकते। तो ऐसी बातें John Locke ने कही थी। बहुत ही इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी थे। इनकी जीवन के बारे में बात कर लेते हैं, फिर इनकी फिलोसॉफी के बारे में बात करेंगे। तो John Locke का जन्म हुआ था 1632 में व्रिंगटन में, एक गांव है व्रिंगटन जो सोमरसेट जो जगह है इंग्लैंड की, वहाँ पे ये इंग्लिश, इंग्लिश काउंटी जो है ना, वहाँ पे इनका गांव था, वहाँ पे इनका जन्म हुआ। इनके पिता जो हैं वो एक लॉयर थे और एक स्मॉल लैंड ओनर भी थे, ये मतलब एक तरीके से फ्यूडल लॉर्ड भी थे। और इन्होंने आगे चल के पार्लियामेंट की साइड से इंग्लिश जब सिविल वॉर हुआ था 1642 से इक्यावन के बीच में, उसमें पार्टिसिपेट किया था। इसी दौर में एक और बड़े फेमस, फेमस फिलोसोफर्स हुए हैं थॉमस हॉब्स, उनकी भी बायोग्राफी मैं जल्दी लेके आने वाला हूँ। कुछ कुछ चीज़ें आपको थॉमस हॉब्स और John Locke में आपको कुछ सिमिलरिटी भी दिखेंगी और कुछ यहाँ पे आपको कॉन्ट्राडिक्शन भी मिलेंगे। जब मैं उनके साथ कंपेयर करूँगा ना, जब वो वीडियो बनाऊंगा तभी बताऊंगा। तो इस समय में ये जो सिविल वॉर हो रहा था, ये सिविल वॉर हो रहा था एक तो मोनार्क के सपोर्टर्स और एक मोनार्क के जो खिलाफ में लोग थे उनके खिलाफ, मतलब पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट चाहते थे कुछ लोग और कुछ मोनार्की चाहते थे, इनके बीच में ये सिविल वॉर हो रहा था। तो इस सिविल वॉर में इनके पिता ने मोनार्क, पार्लियामेंट्री जो थे लोग, पार्लियामेंट्रियंस जो थे उनकी साइड से सिविल वॉर लड़ा था और एंड में इन पार्लियामेंट्रियंस की जीत भी हुई थी। और यहाँ पे जो है मोनार्क से सत्ता कुछ हद तक छीन के पार्लियामेंट को भी दे दी गई थी। मोनार्क अभी भी था, मोनार्क तो इंग्लैंड में अभी भी है, लेकिन अब उसके पास पावर नहीं है, अब वो एक नॉमिनल हेड है, उसके पास बिल्कुल पावर नहीं है। मान लीजिए वो उसके पास अथॉरिटी नहीं है, लेकिन एक समय था तो बहुत पावर थी। और उसके बाद एक और दौर आएगा आगे चलिए, वो जो ब्लडलेस रिवॉल्यूशन हम बताते हैं वो भी आगे आएगा, टाइम आगे ग्लोरियस रिवॉल्यूशन का, वो भी John Locke के टाइम पे ही आएगा, मैं अभी आगे बताऊंगा। तो इनके पिता के समय ये 1640 के दशक का जो रिवॉल्यूशन हुआ वो हुआ, और सोलह सौ अट्ठासी नवासी में जो एक और रिवॉल्यूशन होगा वो इनके दौर में होगा, John Locke के दौर में होगा। इस वॉर टाइम कनेक्शन का इस्तेमाल करके इस्तेमाल करके एक तरीके से रेपुटेशन तो बनी गई, क्योंकि एक तरीके से एक कैप्टन थे, इसमें लीड किया था इन्होंने एक अपनी आर्मी की बटालियन को इसके पिता ने, तो इनके बेटे को इसका फ़ायदा हुआ क्योंकि आगे चल के वो अच्छी एजुकेशन कर पाए और अच्छी कॉलेज और अच्छी स्कूल में उनको एडमिशन मिला, तो इसलिए उनको वेस्टमिनिस्टर स्कूल में एडमिशन मिला। Westminster school, Westminster church, ये बहुत ही रेपुटेटेड जगह थी इंग्लैंड की, आज भी हैं। तो यहाँ पे इनको बच्चे बच्चे को एडमिशन मिल गया। इनके पिता जो थे वो प्यूरिटियंस थे। प्यूरिटेंस क्या होते हैं? प्यूरिटेंस मतलब रिलीजन में आप ये मान लीजिए, आप जानते हैं क्रिश्चियनिटी में प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक अलग अलग होते हैं, तो प्रोटेस्टेंट का ही एक वर्जन है प्यूरिस्टेंट। ये ए, मतलब एक तरीके को, तौर तरीके को फॉलो करते हैं, उसके बारे में हम सेपरेटली बात करें किसी टाइम। तो इसका प्रभाव भी John Locke की लाइफ पे काफ़ी पड़ा था। तो प्यूरिटेंस थे, प्योरिटी की तरफ काफ़ी ये बिलीव करते थे, जो ट्रेडिशन और जो मतलब जो चीज़ें ज़बरदस्ती की डाली जाती हैं उनमें ज़्यादा बिलीव नहीं करते, ओरिजिनल फॉर्म में बिलीव करते थे रिलीजन के। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, सोलह सौ सैंतालीस में वेस्टमिनिस्टर स्कूल में गए ये। वहाँ पे इनको, क्योंकि एक एलाइट स्टूडेंट थे, बहुत अच्छे पढ़ने वाले होनहार बच्चे थे, तो इनको एक अवार्ड भी मिला यहाँ पे, किंग्स स्कॉलर का यहाँ पे ऑनर दिया गया, जो कि बहुत कम बच्चों को मिलता था, ये मिला इनको। और उसके बाद ये क्राइस्ट चर्च जो कॉलेज थी इनकी, वहाँ चले गए। क्राइस्ट चर्च ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंडर ही ये कॉलेज थी, बहुत ही एलाइट कॉलेज थी ये। वहाँ पे इनको एडमिशन मिल गया आगे चल के सोलह सौ बावन में स्कूल कंप्लीट करने के बाद। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने लॉजिक, मेटाफिजिक्स और क्लासिकल लैंग्वेज के ऊपर अध्ययन किया और आगे चल के सोलह सौ छप्पन में ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद ये दोबारा सोलह सौ बावन में ग्रेजुएशन हो गई थी, कुछ सालों बाद, चार साल बाद ये मास्टर इन आर्ट्स में भी इन्होंने एडमिशन लिया और उसको भी कंप्लीट किया इसी क्राइस्ट चर्च स्कूल से ही, कॉलेज से ही, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंडर थी। अब इन्होंने एडप्शन जो है कैरियर किस में चुना, चुना इन्होंने मेडिसिन में। सोचिए फिजिशियन थे, एज ए फिजिशियन इनको इतना याद नहीं किया जाता जितना एज ए पॉलिटिकल थिंकर इनको यूज किया, याद किया जाता है। लेकिन शुरुआत में इन्होंने जो अपनी बैचलर ऑफ डिग्री सोलह सौ आगे चल के की थी मेडिसिन में, वो सोलह सौ चौहत्तर में की। देखिए पहले आर्ट में भी करी, मास्टर इन आर्ट करी, मेटाफिजिक्स, लॉजिक वगैरह भी पढ़े, लेकिन आगे चल के इन्होंने बैचलर ऑफ मेडिसिन भी किया सोलह सौ चौहत्तर में रॉयल सोसाइटी में। और आगे चल के इन्होंने जब मेडिकल की अपनी पढ़ाई पूरी की तो आगे एक लॉर्ड थे एंथोनी एशले कूपर नाम के, ये आगे चल के शाफ्ट, अर्ल ऑफ शाफ्टबरी बने थे। अर्ल एक पद हुआ करता था, जो जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे उनको बड़ा पद दिया जाता था, एक तरह से गवर्नर से नीचे थोड़ा पद हुआ करता था। तो अर्ल बने थे ये शाफ्टबरी के। तो शाफ्टबरी के जो अर्ल हैं उसके अंडर ये चले गए। इन्होंने इन्हों, इनको John Locke को एशली ने अपना पर्सनल फिजिशियन रख लिया कि ठीक है आप मेरे फैमिली डॉक्टर हो, एक तरह से मेरा ट्रीटमेंट रखोगे, आपको कोई और कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इनके साथ रहने लग गए। लेकिन अब आगे क्या होता है, एक इंग्लैंड में फिर से पॉलिटिकल शिफ्ट आता है और ये 1670 का जो दशक था और 80 का जो दशक था उसमें एक पॉलिटिकल शिफ्ट आपको देखने को मिलता है। और ये जो एशले कूपर थे शाफ्टबरी में, इन्होंने एक कैंपेन चलाया था सोलह में। इन्होंने सोचा कि ये जो आगे चल के जेम्स सेकंड राजा बनने वाला था, तो ये अभी राजा बना नहीं था, ठीक है, ये कैथलिक था वैसे शुरुआत में, तो ये राजा बना नहीं था, तो इसको ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि ये आगे चल के राजा बने। कैथलिक था ये, ये प्रोटेस्टेंट को राजा बनाना चाहते थे, खुद प्रोटेस्टेंट था ये एशली कूपर, तो ये चाहते नहीं थे कि जेम्स सेकंड यहाँ पे बने, और जेम्स सेकंड बाद में भी बना बना इस कैंपेन में, शाफ्टबरी के इस कैंपेन में एशली कूपर असफल रहे, तो उससे उनके ऊपर एक तरीके से प्रेशर तो आना ही वाला था पॉलिटिकली। आप जानते हैं कि अगर किसी राजा के खिलाफ अगर किसी ने कोई षड्यंत्र रचा है किसी भी तरीके का, तो राजा उसको माफ़ करेगा नहीं, उसके ऊपर उसके रिपरकशंस उसको झेलने पड़ेंगे। तो उससे क्या हुआ कि जब शाफ्टबरी में ये जो ऑपरेशन है इसका ये फेल हो गया, ये मिशन फेल हो गया, तो उसको भागना पड़ा, वो हॉलैंड भाग गया सोलह सौ बयासी में। तो सोलह सौ बयासी में जब हॉलैंड भाग गया एशली कूपर, तो उसके फिजिशियन ही थे John Locke, तो उनको भी उनके साथ जाना पड़ा। तो एग्जाइल के टाइम पे ये चले गए, लेकिन बाद में ग्लोरियस रिवॉल्यूशन होता है सोलह सौ अट्ठासी और नवासी के समय पे। ये ग्लोरियस रिवॉल्यूशन क्या था? ये ग्लोरियस रिवॉल्यूशन दो तरीके से इसको देखा जा सकता है, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड भी था और रिलीजियसली मोटिवेटेड भी था। जेम्स सेकंड जो है ये यहाँ पे राजा था कैथोलिक रिलीजन का, कैथोलिक रिलीजन होने के कारण कुछ लोग इसको पसंद नहीं करते थे और इसको हटा के वो प्रोटेस्टेंट राजा को लेके आना चाहते थे। वो चीज़ भी कम यहाँ पे सफल रही। और दूसरी चीज़, पार्लियामेंट के हक में भी बहुत लोग ये चाहते थे कि पार्लियामेंट को और ज़्यादा राइट्स दिए जाएं, मोनार्क के राइट्स को कम किया जाए। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे सफल रही। इसको ब्लड रेड रिवॉल्यूशन भी कहते हैं, ग्लोरियस रिवॉल्यूशन ऑफ 1888 भी कहा जाता है। इसके बारे में हम कभी सेपरेटली वीडियो करेंगे। तो उसके बाद प्रोटेस्टेंट विलियम थर्ड जो है वो राजा बना था, और हालांकि ये प्रोटेस्टेंट विलियम थर्ड जो है ये इस जेम्स सेकंड की बेटी का हस्बैंड ही था, इसका दामाद ही था, लेकिन ये प्रोटेस्टेंट था तो इसको राजा बना दिया गया। तो इसके बाद जब ये प्रोटेस्टेंट राजा बना तो वापस एक रास्ता खुल गया John Locke के इंग्लैंड में आने के लिए। और इसी दौरान John Locke Thomas Hayden Sydenham से भी मिले। ये भी एक फिलोसोफर थे। इनसे मिले तो इनका काफ़ी प्रभाव पड़ा John Locke के ऊपर कि इनकी जो फिलोसॉफिकल आइडियाज़ थे, जिस तरीके से इन्होंने John Locke को अपनी चीज़ें बताई, समझाया, टीचिंग्स दी, तो इनका प्रभाव काफ़ी था। और अब धीरे धीरे करके John Locke अब आप आसपास का इन्वायरमेंट भी देख रहे थे। देखिए एक जो समय है इन्होंने देखा, पहले सिविल वॉर का समय देखा इनके पिता के समय, उसके बाद इन्होंने ये चीज़ देखी अपने आगे की एज में इन्होंने ये जो ग्लोरियस रिवॉल्यूशन है ये देखा, तो इनको चीज़ें देख रही थी कि ये जो स्टेट में जो चीज़ें चल रही हैं, कुछ लोग डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं, पार्लियामेंट के राइट्स के लिए लड़ रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे मोनार्क को सपोर्ट कर रहे हैं, मतलब ये है क्या, ये सिचुएशन क्या है, लोग किस तरीके से किस चीज़ की तरफ झुकते हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है। इस रीज़न को ढूंढना एक फिलोसोफर का बहुत बड़ा काम होता है। हर एक फिलोसोफर कोई भी चीज़ को देखता है तो उसके पीछे के कारण को जानने की कोशिश करता है। वो स्टेट को समझना चाहते थे कि ये जो राज्य है इसमें सत्ता किसके पास होनी चाहिए, इवन कोई उस सत्ता को माने तो भी क्यों माने, ह्यूमन बींग्स के राइट्स क्या होने चाहिए, ये सब चीज़ों के बारे में John Locke देख रहे थे, समझ रहे थे और पढ़ भी रहे थे। तो इसी दौरान जब ये जो एग्जाइल का समय था, उसी दौरान सोलह सौ पचहत्तर से उनासी का उनासी का जो समय था, उस समय ये चार साल के लिए फ्रांस में रहे थे और चार साल तक ये तक फ्रांस में रहे थे। तो इन्होंने काफ़ी जो इंटेलेक्चुअल्स उस समय के जो फिलोसोफर्स हैं उनको पढ़ा, थॉमस हॉब्स को भी पढ़ा, कांत को पढ़ा। इन लोगों को जब इन्होंने पढ़ा तो धीरे धीरे करके इनकी भी दिमाग में कुछ कुछ चीज़ें आई, जिन जो सवाल इनके मन में थे उनके जवाब इन्होंने दिया। और यहाँ पे बहुत सारे जो कैथोलिक फिलोसोफर्स थे, फ्रेंच कैथोलिक फिलोसोफर्स थे, उनके वर्क को भी इन्होंने जाना और उनका वर्क काफ़ी डोमिनेंट था उस समय फ्रांस की सोसाइटी में, क्योंकि अभी तक फ्रेंच रिवॉल्यूशन नहीं आया था। उसके बाद देखिए फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बाद इस कैथोलिक चर्च का जो है डोमिनेंस बहुत कम हो जाएगा फ्रांस में, और ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। अब ये है कि John Locke एक बहुत ही अच्छी फैमिली में पैदा हुए थे। मैंने आपको बताया ना उनका बैकग्राउंड अच्छा था, उनके पिता ने क्योंकि पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से लड़ाई लड़ी थी, वो एक लैंड ओनर भी रहे थे, फ्यूडल लॉर्ड्स भी रहे थे, तो उनकी जो घर की स्थिति थी, फाइनेंशियल कंडीशन वो बहुत अच्छी थी पहले के समय। लेकिन जब ये एग्जाइल के समय पे थे तो इनकी जो कंडीशन है वो थोड़ी ख़राब भी हुई। एग्जाइल का जो समय था वो काफ़ी टफ रहा इनके लिए। तो पुवर्टी का जो समय है, पुवर्टी इन्होंने भी देखी। लोकल लोग जो वहाँ की लोकल पॉपुलेशन थी वो किस तरीके से एक तरीके से परेशानी में जी रही थी, गरीबी में जी रही थी फ्रांस के अंदर, वो भी इन्होंने देखी। क्योंकि आप जानते हैं कि फ्रांस का जो राजा था लुइस सिक्सटी के कौन सा है ये फोर्टीन, लुई फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, ये सब के सब क्या थे, अय्याश राजा, अय्या राजा थे। इनको क्या बोला जाता था, डेस्पोट बोला जाता है, जिनके ऊपर किसी का कोई कंट्रोल ही नहीं था, अपनी मन मर्जी से ये वर्साइल पैलेस में रहते थे, कुछ नहीं जनता के लिए करना, जनता भूख मरी से मर रही है तो मरे। सेवन ईयर वॉर में अपने आप को चले गए, मतलब इंग्लैंड की सत्ता को पुश करना चाहते हैं, बैक करना चाहते हैं, लेकिन अपने लोगों के लिए कुछ नहीं करना चाहते, अपनी मिलिट्री पावर के को बढ़ाना चाहते हैं लेकिन लोगों के लिए कुछ नहीं करना चाहते, इंपीरियलिज्म को, सीमाओं को बढ़ाना चाहते हैं लेकिन लोगों के लिए कुछ नहीं करते, उनकी स्थिति खराब है। इस स्थिति को भी देखा तो इन सभी चीज़ों से जो उनके दिमाग में जो चीज़ें आई और जो सवालों के जवाब उनको मिले और जो उन्होंने स्टेट्स की कंडीशंस देखी, उनके ऊपर अपने विचार उन्होंने रखे और ये विचार अब हम पढ़ने वाले हैं। क्या कहती है John Locke की पॉलिटिकल फिलोसफी, उनके राजनीतिक विचार क्या कहते हैं। राजनीतिक विचारों को John Locke के दो एरा में आप डिवाइड कर सकते हैं। दो एरा कौन से? एक तो वो ऑक्सफोर्ड पीरियड, जब ये अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे थे, चीज़ों को, लॉजिक को, रीजंस को, इनको पढ़ रहे थे, तो इन्होंने प्रैक्टिकली ज़्यादा चीज़ें नहीं देखी थी, ज़्यादा बहुत कुछ इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं देखी थी कि क्या कुछ हो रहा है। अभी बड़े-बड़े फिलोसोफर्स को पढ़ रहे थे लेकिन अपना खुद का आइडिया इनके पास नहीं था। उसके बाद शाफ्टबरी पीरियड जो है सत्रह सौ, सोलह सौ छियासठ से 83 के बीच में या 89 तक देख लीजिए, आगे का जो समय है, इस दो फेज में इनकी फिलोसॉफी को आप देखिए और दोनों अलग-अलग फेज हैं। एक वो समय है जब कच्चे लोग थे, एक ऐसे व्यक्ति थे जब स्टूडेंट और ट्यूटर की तरह ऑक्सफोर्ड में ये काम कर रहे थे, तो इनका जो पॉलिटिकल विचारधारा है वो हॉबिसियंस की तरह से थी, जैसे थॉमस हॉब्स के विचार थे वैसे ही थे कि कंजर्वेटिव थे और ये मानते थे कि एक स्ट्रॉन्ग और स्टेबल गवर्नमेंट का होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो लोगों को कंट्रोल कर सके, केओस को ना होने दे, और एक तरीके से उसका अगर कंट्रोल रहेगा तभी जाके हम क्या कर सकते हैं, एक समाज के अंदर पीस रह सकता है। लेकिन अगर आप दूसरा पीरियड इनका देखें, जो इन्होंने अगला जो पीरियड देखा इन्होंने सिविल वॉर के बाद का समय, और जब इन्होंने ये वाला समय देखा, शाफ्टबरी पीरियड वाला समय देखा, तब इनके विचार बदल गए। अब ये रेडिकल प्रोपोनेंट हो गए रिलीजियस फ्रीडम के, इंडिविजुअल लिबर्टी के, कंसाइंस के। इनके अब ये कहने लग गए कि देखिए ठीक है, मोनार्क हो या डेमोक्रेटिक सरकार हो, कोई भी रूलर हो, लेकिन सर हर किसी का एक इंडिविजुअल राइट है, उसको इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है। रिलीजियस फ्रीडम होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इन्होंने एक चीज़ देखी थी कि वो जो समय था जब चर्च का बहुत प्रभाव होता था, तो लोगों को किसी भी तरीके से या तो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना है या दूसरे रिलीजन की इज्जत नहीं करनी है, उनको राइट्स कम देने हैं। तो एक तरीके से दूसरे रिलीजन्स का प्रोसिक्यूशन होता था, उनको दबाया जाता था, और जितना दबाओगे एकदम एक एक न एक दिन क्या होने वाला है, उसके बाद क्रांति होगी, लोग आपके खिलाफ विद्रोह कर देंगे, ये चीज़ तो होनी थी। तो ये सब चीज़ें कही, और कंसाइंस की बात होनी चाहिए, रीजन के ऊपर बात होनी चाहिए। उसके ऐसे ही किसी चीज़ में ऐसा नहीं है कि कह दिया तो रूलर ने कह दिया या किसी चर्च ने कह दिया तो उस बात को मान लिया जाएगा।
ऐसा नहीं है कि वो अनार्किस्ट हो गए थे, वो अब अनार्किस्ट हो गए थे। पहले जैसे वो स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की बात करते थे, स्टेबल गवर्नमेंट की बात करते थे, अब वो अनार्किस्ट नहीं हुए थे। ऐसा नहीं है कि वो ऐसे कहते थे कि कोई सरकार नहीं होनी चाहिए, कोई रूलर नहीं होना चाहिए, सब कुछ खत्म कर दो, ऐसा नहीं है। वो कहते थे कि ठीक है, सरकार हो, रूलर हो, चाहे वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो या फिर वो मोनार्क हो, ये जनता तय करेगी, मेजोरिटी तय करेगी, लेकिन जो भी सरकार बने वो ऐसी हो कि उसकी जो पावर है उस पावर के ऊपर किसी ना किसी तरीके का तो चेक पॉइंट हो या किसी भी तरीके का तो कंट्रोल हो। ऐसा नहीं हो कि अनलिमिटेड पावर है और उसको कोई रोकने वाला ही नहीं है और उसको कोई चैलेंज करने वाला ही नहीं है, ना उसको सत्ता से हटाया जा सकता है, ना उसको ए, कोई तरीके से उससे रीजन सवाल किया जा सकता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। देश के इंटरेस्ट को बचाने के लिए उसके ऊपर एक नकेल कसना बहुत ज़रूरी है, वो कोई भी रूलर क्यों ना हो। ये बात इन्होंने कही। अब देखिए इनकी जो राइटिंग्स हैं, अलग अलग जो ट्रीटीज़ हैं, देखिए दो ट्रीटीज़ लिखी, the second treatise of government जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो इनका शाफ्टबेरी पीरियड है इसके बाद मेच्योर अवस्था में इन्होंने लिखी थी। Essay concern of human understanding ये इन्होंने लिखा, ए लेटर कंसर्निंग टॉलरेंस और कंडक्ट ऑफ द अंडरस्टैंडिंग, ये सब चीज़ें इनमें क्या कुछ है, क्या क्या थ्योरीज हैं, उनके बारे में हम एक एक करके पढ़ ही रहे हैं। नेचुरल लॉ और natural rights की इन्होंने बात करी। लॉक ने कहा, John Locke ने क्या कहा कि हर एक व्यक्ति कोई भी है, वो हर जगह जो भी व्यक्ति पैदा हुआ है वो नेचुरली फ्री है, ईश्वर ने उसको पैदा किया, उसको कुछ इनअलाइनेबल natural rights मिले हैं जिनको कोई छीन नहीं सकता, कोई भी नहीं छीन सकता, ना चर्च छीन सकता है ना रूलर छीन सकता है, और वो गॉड गिवन राइट्स हैं और इनको सिर्फ ईश्वर छीन सकता है। जैसे क्या है, लाइफ, आपकी लाइफ लेने का अधिकार सिर्फ ईश्वर को है और किसी को नहीं है, तो लाइफ का जो अधिकार है उसको कोई नहीं छीन सकता। लिबर्टी, आपकी आज़ादी, आप क्या बोलते हो, क्या किसी चीज़ को अपनाते हो, कौन से प्रोफेशन को चुनते हो, जो भी आपकी आज़ादी है उसको कोई भी नहीं टच कर सकता। और आपकी प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के ऊपर बात करने वाले पहले फिलोसोफर थे, ऐसी बात कोई नहीं करता था। प्रॉपर्टी को नेचुरल राइट कोई फिलोसोफर नहीं मानता था। अब एक ये एक ऐसी चीज़ लगती थी जैसे कि प्रॉपर्टी के राइट को इन्होंने नेचुरल राइट बताया, इसीलिए कुछ लोग इनको क्या कहते हैं कि ये प्रोटो कैपिटलिस्ट थे। प्रोटो कैपिटलिस्ट यानी कैपिटलिज्म को, कैपिटलिस्ट आइडिया है ना ये, कि प्राइवेट प्रॉपर्टी का होना एक कैपिटलिस्ट आइडिया है, तो प्रोटो कैपिटलिस्ट इनको माना जाता है। हालांकि कैपिटलिज्म के जो रियल फादर हैं वो तो आगे चल के कौन माने जाते हैं, एडम स्मिथ माने जाते हैं, जिनकी बायोग्राफी मैंने कवर करा दी है। तो प्रॉपर्टी के बारे में इन्होंने क्या कहा उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अब स्टेट ऑफ नेचर की बात करते हैं। स्टेट ऑफ नेचर की बात हम यहाँ भी करेंगे, थॉमस हॉब्स के टाइम पे भी करेंगे, और बहुत सारे फिलोसोफर्स स्टेट ऑफ नेचर की बात करते हैं। स्टेट ऑफ नेचर क्या है? एक ऐसी अवस्था है जिसमें पॉलिटिकल सोसाइटी से पहले का जो समय है उसको कहा जाता है। मतलब एक ऐसा एक ऐसा स्टेट, एक ऐसी जगह जहां पे ना कोई राजा है, ना कोई उसकी प्रजा है, ना रूलर है, ना रूलिंग रूल करने के लिए कोई लोग हैं। लोग हैं लेकिन उनका कोई रूलर नहीं है, वो किसी के नीचे काम नहीं कर रहे, वहां पे कोई पॉलिटिकल सिस्टम नहीं है। तो ऐसी जो अवस्था है उसको कहते हैं स्टेट ऑफ नेचर।
और यहाँ पे किस तरीके के रूल चलेंगे? देखिए यहाँ पे बहुत ही अलग ओपिनियन आपको देखने को मिलेगा थॉमस हॉब्स और John Locke का। थॉमस हॉब्स का जो स्टेट ऑफ नेचर है वो काफ़ी नेगेटिव सेंस में है कि हर जगह केओस वहाँ पे आपको दिखेगा। मैं वहाँ पे ही समझाऊंगा आपको, यहाँ पे भी नहीं। वो अलग तरीके से देखते हैं स्टेट ऑफ नेचर को और यहाँ पे John Locke अलग तरीके से देखते हैं। इन्होंने क्या कहा कि ये एक ऐसी अवस्था है जहाँ पे लोग पीस, गुडविल और सेल्फ प्रिजर्वेशन की अवस्था में रहना चाहते हैं। हर कोई अपना तो सोचता ही है। किसी भी समाज में जाइए, चाहे आप वो स्टेट ऑफ नेचर में जाइए या कि ऐसी सोसाइटी में जाइए जहाँ पे उनको राइट्स मिले, सेल्फ प्रिजर्वेशन की हर कोई बात करेगा ही करेगा। अपने अधिकारों के लिए, अपनी गुडविल के लिए हर कोई काम करना चाहेगा। और उसके लिए क्या है, लोगों को किस आधार पे गवर्न किया जाएगा? गवर्न करने वाला तो कोई नहीं है, कोई लीडर नहीं है कि जो बताएगा आपको कानून क्या है, लेकिन लॉ ऑफ नेचर को तो फॉलो करना ही पड़ेगा। लॉ ऑफ नेचर क्या है? लॉ ऑफ नेचर यही है कि जो हर आदमी के पास कुछ natural rights हैं, अपनी लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी को वो प्रोटेक्ट करे और इसको वो कोई नहीं, ये सब राइट उसको मिले हुए हैं और इनको कोई हार्म नहीं कर सकता। लेकिन कुछ लिमिटेशंस भी हैं। लिमिटेशंस जैसे प्रॉपर्टी के ऊपर हैं कि आपको सफिशिएंट पॉलिसी, आपके पास सफिशिएंसी की सीमा भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अनलिमिटेड प्रॉपर्टी को एक तरीके से एक्वायर करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, दूसरों के पास साधन ही नहीं बचे हैं कि उनको वो इतना रिसोर्स ही नहीं बचे हैं कि वो अपनी प्रॉपर्टी को बढ़ाएं। स्पॉइलेज लिमिटेशन, स्पॉइलेज लिमिटेशन क्या है कि ऐसा स्पॉइल ना करें, मतलब कोई भी नेचुरल रिसोर्सेज को स्पॉइल करके अपनी प्रॉपर्टी को बढ़ाते जा रहे हैं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। लेकिन ये सब चीज़ें तय कौन करेगा? तय करने के लिए तो कोई अथॉरिटी नहीं है। यहाँ पे तो ऐसी अवस्था है ना जहाँ पे कोई स्टेट में कोई कि कोई मतलब लॉ ऑफ नेचर चल रहा है, यहाँ पे किसी सरकार के बनाए हुए कानून नहीं चल रहे हैं, यहाँ पे किसी रूलर ने नहीं बनाए हैं, कोई मोनार्क नहीं है, कोई जुडिशरी नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है। जब ऐसी व्यवस्था है तो इसको रूल कौन करेगा? ये एक सवाल बनता है। इसका जवाब देंगे, देखिए आगे चल के John Locke ही देंगे। अब प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात करने वाले पहले व्यक्ति थे John Locke. पहले व्यक्ति तो नहीं थे, मतलब एक ऐसे बड़े फिलोसोफर्स में ये पहले फिलोसोफर थे। इन्होंने अपने वर्कमैनशिप आइडियाज़ के अंदर ये कहा कि जो भी व्यक्ति नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके जो कुछ भी क्रिएट करता है अपने टैलेंट से, अपनी मेहनत से, अपने लेबर से, वो उसका हो जाता है, वो उसको ओन करता है। मान लीजिए आपने ज़मीन से लोहा निकाला, उस लोहे से आप कुछ भी टूल बना रहे हैं तो वो टूल आपका हुआ, आपने खुद क्रिएट किया है अपनी मेहनत से। तो नेचर ने तो सबको ही दिया था कि आप नेचर से कोई भी खुदाई करके उससे लोहे को निकाल सकता था, वो टूल बना सकता था, लेकिन ये काम आपने किया ना, आपकी मेहनत है तो आप ही उसके ओनर हुए, ये चीज़ कहते हैं। तो अपनी मेहनत में और नेचुरल ऑब्जेक्ट्स को, नेचुरल रिसोर्सेज को मिक्स करके जो भी व्यक्ति नया बनाता है तो वो उस प्रॉपर्टी का मालिक बन जाता है। और इसी तरीके से इसी फिलोसॉफी के आधार पर इन्होंने ये भी कहा, देखिए जैसे कि गॉड, सब ये कहते थे ना, चर्च भी कहता था, सब लोग भी कहते हैं कि सुप्रीम जो क्रिएटर है वो कौन है? गॉड, उसी ने सब कुछ बनाया। माइथोलॉजी में तो यही बात कही जाती है, साइंटिफिकली आप इसको माने या ना माने, लेकिन ये कहा जाता है ना कि ईश्वर ने सब कुछ बनाया, तो इसीलिए हम सब उसकी प्रॉपर्टी हैं। John Locke ने क्या कहा, हम सब उसकी प्रॉपर्टी हैं।
तो हमारे ऊपर सिर्फ उसी की चलेगी और किसी की नहीं चलेगी, कि उसी को अधिकार हैं हमारे इन इनअलाइनेबल जो राइट्स हैं, लाइफ, प्रॉपर्टी और लिबर्टी, इसको छीनने का अधिकार किसके पास है? सिर्फ ईश्वर के पास है। क्यों? क्योंकि हम उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी हैं, हम किसी और की प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, हम अपने इवन पेरेंट्स की भी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, उनको भी हमारी लाइफ लेने का या हमारी लिबर्टी लेने का अधिकार नहीं है। समझे आप बात को? तो ये चीज़ें इन्होंने प्राइवेट प्रॉपर्टी के कॉन्सेप्ट के दौरान ही ये बातें कह दी। तो अब बात ये आती है कि स्टेट ऑफ नेचर में क्या कहा, स्टेट ऑफ नेचर में क्या चीज़ें हैं, क्या कॉन्फ्लिक्ट क्या आते हैं। कॉन्फ्लिक्ट ये आते हैं कि भाई यहाँ पे ना तो कोई सुप्रीम अथॉरिटी है, ना कोई सरकार है, ना कोई जुडिशरी है जिसने कोई रूल डिफाइन कर रखे हों। जो स्टेट ऑफ नेचर है वो एक ऐसी स्थिति है जिसमें हर कोई अपने हिसाब से नेचर के रूल्स को इंटरप्रेट कर सकता है। कोई ये कह सकता है कि मेरे लिए ये नेचुरल लॉ है, मेरे लिए ये नेचुरल लॉ है, क्योंकि उन लॉज को इंटरप्रेट समझाने वाला तो कोई है नहीं। और john locke ने किसी को इस चीज़ की अथॉरिटी नहीं दी है कि वो natural rights को, नेचुरल लॉज को एक्सप्लेन कर सके। इवन इन्होंने कहा कि चर्च को भी ये अधिकार नहीं है कि चर्च के जो पादरी हैं वो सच में भगवान को रिप्रेजेंट नहीं करते। ये मैं उनकी रिलीजियस फिलोसॉफी में भी आपको बताऊंगा, वो सच में भगवान को रिप्रेजेंट नहीं करते, वो दावा करते हैं लेकिन उनके दावे में कोई एक तरीके से प्रमाण नहीं है, कोई साइंस नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है कि हम उन दावों को मान लें कि वो लोग सही कह रहे हैं, ईश्वर के मतलब वो ईश्वर की बातों को हमें कन्वे कर रहे हैं, हम इस बात को नहीं मान सकते। इसीलिए उन्होंने क्या कहा कि स्टेट ऑफ नेचर में तो कोई कानून बताने वाला नहीं है और ना ही कोई कानून है, जो लोग अपने हिसाब से जो इंटरप्रेट कर लें वही नेचुरल लॉ हो जाएगा। इन्होंने अपने हिसाब से बताया कि ये नेचुरल लॉ है कि तीन आपके पास राइट्स हैं, लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी का, लेकिन उस प्रॉपर्टी के राइट में या लाइफ की लिबर्टी के राइट में भी लोगों के आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं। कोई ये कहे कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, कोई दूसरा कहे कि ये मेरी प्रॉपर्टी है, लेकिन इन दोनों के बीच में ये जब कॉन्फ्लिक्ट हो गए, ये लड़ाई जो हो गई, तो इसका समझौता कौन करेगा? यहाँ तो कोई जज नहीं है, कोई जुडिशरी नहीं है, ना कोई एक्सप्लेन करने वाला है। दोनों के अपने अपने सोच हैं, अपना अपना तरीका है चीज़ों को समझने का। तो ये जो स्थिति बनेगी, इससे क्या होगा कि ना तो कोई ऐसा व्यक्ति, मतलब ये जो स्थिति होगी जिसमें लोग क्या करेंगे, एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाएगा, तो केओस आएगा। केओस आएगा क्योंकि यहाँ पे कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, लोगों को कोई रोकने वाला नहीं है। वो लिमिटलेस प्रॉपर्टी को जब अक्वायर करेंगे तो उनको कोई रोकने वाला नहीं है। लालच से कोई जब अगर इन नेचुरल लॉज को तोड़ना शुरू कर दे तो कौन रोकेगा? कोई नहीं है रोकने वाला। जब कोई भी व्यक्ति अगर ऐसी स्थिति में आ जाए कि आप अपने नेचुरल लॉ को फॉलो कर रहे हैं लेकिन आपका पड़ोसी नहीं कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? केओस तो होगा। मतलब जो जो बैलेंस होना चाहिए नेचर में, समाज में, वो नहीं रह पाएगा। इससे क्या होगा कि ये जो स्टेट ऑफ नेचर की जो स्थिति है ये फेल कर जाएगी और एक केओस आ जाएगा, एक अनार्की आ जाएगी, लोग आपस में लड़ने लगेंगे, स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी। इसीलिए हमें क्या चाहिए, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट चाहिए। जब लोग साथ में मिलके एग्रीमेंट करें और कहें कि हाँ हम इन इन पर्टिकुलर कानूनों को फॉलो करेंगे, इन चीज़ों को, इन लॉज को इस तरीके से मानेंगे, एक कॉमन इंटरप्रिटेशन हो नेचुरल लॉज का, तब जाके क्या हो पाएगा, समाज में बैलेंस हो पाएगा। इसी को कहा इन्होंने the concept of consent, establishment of social contact contract. मतलब लोगों के बीच में ही लोगों ने ही एक कॉमन कंसेंट दे दिया और अपनी हाँ भर ली कि हम ये जो तरीका है इसको फॉलो करेंगे, इन लॉज को फॉलो करेंगे। सॉरी, माफ़ी चाहूँगा। तो इन्होंने क्या कहा कि ये कंसेंट देंगे और ये कंसेंट किस आधार पे होगा, ये एग्रीमेंट होगा सभी लोगों के कंसेंट के ऊपर एक बेस्ड एक एग्रीमेंट होगा। जैसे हमने, हम जैसे एक वो बनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, वो क्या है, लोगों का कंसेंट ही तो है कि पॉपुलेशन ने, मेजोरिटी ने जिन लीडर्स को चुना उन लीडर्स ने मिलके आपके लिए कुछ कानून बनाए, कुछ लॉ एंड ऑर्डर्स बनाए, रूल रेगुलेशंस बनाए, है ना। ये है सब एक्ट वगैरह वो बनाते हैं, तो वो क्या है, एक एग्रीमेंट है। तो लोग अपनी जब कंसेंट देंगे और जब कंसेंट देंगे तो वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म करेंगे किसमें, एक पॉलिटिकल कम्युनिटी में। वो कहेंगे कि हम जब भी कंसेंट देके एक ऑर्गेनाइजेशन बनेगा और एक कानून बनेंगे, कुछ रेगुलेशंस बनेंगे, तो उसके लिए एक पॉलिटिकल कम्युनिटी बनेगी। ये पॉलिटिकल कम्युनिटी जो है ये डिसीजन लेगी कि आगे चल के हमें किस तरीके की सरकार को अपॉइंट करना है। अब कहेंगे सरकार की कहाँ ज़रूरत आ गई? देखिए कानून बना दिए, लेकिन कानूनों को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको एक सिस्टम तो चाहिए ना, जुडिशरी भी चाहिए कि इस कानून को अगर किसी ने तोड़ा है तो उसकी क्या सजा का प्रावधान है, उसको चेक कौन करेगा कि वेदर इट्स फॉलोज और नॉट, ये हुआ है फॉलो या नहीं हुआ है, इसको चेक करना पड़ेगा ना। तो इसके लिए सरकार अपॉइंट की जाएगी। सरकार अपॉइंट किस आधार पे होगी कि जनता की जो डिमांड है उस हिसाब से मेजोरिटी ने जिसको चुना है, चाहे सरकार मोनार्की हो, अरिस्टोक्रेसी हो या डेमोक्रेसी हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई सी भी तरीके की हो सकती है John Locke के हिसाब से। John Locke ने कहा कि अगर जनता चाहती है कि उनको मोनार्क लीड करे तो मोनार्क हो, जनता चाहती है कि डेमोक्रेसी हो मतलब पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो तो पार्लियामेंट हो, एरिस्टोक्रेसी हो मतलब जो खुद कुछ कुछ अलाइट क्लास जो है वो रूल करती है वो हो तो वो हो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, मेजोरिटी ने जो चाहा वो होना चाहिए, मेजोरिटी की चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। अब ये जो गवर्नमेंट बन गई, इस गवर्नमेंट का काम क्या है? इस गवर्नमेंट के ऊपर भी उन्होंने कहा कि ये लिमिटेड गवर्नमेंट है, इसके पास अनलिमिटेड पावर नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये कुछ भी कर सकती है। अब इनके पास अथॉरिटी हो गई, अपने हिसाब से कानून बना रहे हैं, किसी के किसी को मार रहे हैं, किसी की प्रॉपर्टी को छीन रहे हैं, लिबर्टी को छीन रहे हैं, ये नहीं चलेगा। इन लोगों का, इन सरकार के अंदर जो भी लोग हैं, ये जो सरकार बनी है, चाहे वो मोनार्क हो चाहे वो डेमोक्रेसी हो, इसका पहला यही कर्तव्य है कि ये लोगों के जो इनएलाइनेबल जो राइट्स हैं, लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी, इनको प्रोटेक्ट करे, इनके प्रोटेक्शन को इंश्योर करे। यही इसका काम है, यही इसका मेन फंक्शन है और इसी के लिए लॉ एंड ऑर्डर्स बनाए जाएंगे। पूरे के पूरे जो सेंटर आइडिया है वो यही रहेगा, लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन। तो लोग कंसेंट किस हिसाब से देंगे, कंसेंट को कब छीन सकते हैं, इसके ऊपर भी बातचीत होनी चाहिए। कंसेंट दो तरीके का होता है, John Locke के हिसाब से दो तरीके का कंसेंट होता है। देखिए, आप सब लोगों को कन्विंस नहीं कर सकते कि आइए वोट कीजिए या फिर आइए सब लोग हम चुनते हैं, मिलते हैं और इस आदमी को मतलब इस तरीके की सरकार बनानी, सब लोग राजी भी नहीं होंगे। कुछ पावरफुल लोग क्या कहेंगे, हमें तो नहीं मतलब है, जैसा चल रहा है वैसे चलने दो। तो एक तो एक्सप्रेस कंटेंट कंसेंट होता है जिसमें जो अपनी मर्जी से लोग आते हैं, विलफुली आते हैं और अपनी विश से ये कहते हैं कि हाँ भाई हम एक पॉलिटिकल कम्युनिटी में कन्वर्ट हो रहे हैं, हम कानून बनाएंगे, इंस्टीट्यूशंस बनाएंगे, गवर्नमेंट बनाएंगे, जुडिशरी बनाएंगे और हम सब में हमारी इसमें सहमति है। ये एक यूनिवर्सल सहमति हो जाएगी, एक्सप्रेस्ड, खुद के मुंह से बोल के कहा है, लिख के बोला है, कैसे भी बोला है। एक टेसिट कंसेंट होता है। टेसिट यानी अनकही, अनकहा, अनकही सहमति। अनकही सहमति कैसे कि भाई बोला तो नहीं कि ये हमारा रूलर है, लेकिन उस रूलर ने, उस गवर्नमेंट ने जो भी सुविधाएं दी उनका भी भोग कर रहा है, उस सरकार के जो फैसले हैं उनको भी मतलब एक तरीके से मान ही रहा है, उन कानूनों को मान ही रहा है, लेकिन बस मुंह से एक्सप्रेस नहीं किया है कि हाँ ये हमारी सरकार है। जैसे ऐसा ऐसा हो ना कि हाँ अनकही बात है बट चल रहा है, उसमें वो संतुष्ट है। तो ये क्या है, टेसिट एग्रीमेंट है, एक तरीके का टेसिट कंसेंट है। तो ये दो तरीके के कंसेंट थे। अब ये बात आती है कि व्यक्ति, ये जो सरकार है, अभी तक क्या होता रहा था, स्टेट ऑफ नेचर जो थी पहले वो फेल हो गई। स्टेट ऑफ नेचर कब फेल हुई, जब लोगों ने नेचुरल लॉज को तोड़ना शुरू कर दिया। नेचुरल लॉज को तोड़ना शुरू किया तो एक केओस की स्थिति आ गई और जनता उससे क्या हो गई, उनको एक चीज़ लगी कि ऐसा ही चलता रहा तो हम एक दूसरे से लड़ झगड़ के ही एकदम ख़त्म हो जाएंगे, एज ए सोसाइटी हम कभी सफल नहीं हो पाएंगे। लेकिन ऐसी स्थिति गवर्नमेंट में भी तो हो सकती है, सरकार भी तो ऐसी हो सकती है जो निरंकुश हो जाए और नेचुरल लॉज को मानना मना कर दे, क्योंकि उनके पास तो पावर भी रहेगी, वो कानून के मैन्युफैक्चरर हो गए ना, वो कानून बना रहे हैं, उनके ऊपर उनके पास कंट्रोल है, उनके पास जुडिशरी है, सजा के प्रावधान हैं, तो वो भी ऐसी हो सकती है कि वो भी फेल कर जाए। तो ऐसी स्थिति में क्या करें, क्या लोग अपने कंसेंट को वापस ले सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं। John Locke ने क्या कहा, बिल्कुल ले सकते हैं, उनके पास राइट है, राइट टू रिवोल्ट है, अपने कंसेंट को विड्रॉ करने का अधिकार है। और इस अधिकार का इस्तेमाल वो कब करेंगे, किस स्थिति में करेंगे और कैसे करेंगे, इसके बारे में क्या कहा, अगर सरकार जो है वो नेचुरल लॉ ऑफ नेचर को इन्फोर्स करने में सफल ना हो, अगर सरकार सिटीजन के इनअनाइलेबल जो राइट्स हैं उन राइट्स को छीनने की कोशिश करे, चाहे लाइफ, लिबर्टी या प्रॉपर्टी कोई से भी अधिकार की बात हो, तो तीसरी बा-, और तीसरी बात कि लोगों के खिलाफ ही वॉर डिक्लेयर कर दे, तो ऐसी स्थिति में लोगों के पास अधिकार है कि वो रिवोल्ट करें, और रिवोल्ट किस हद तक जाके कर सकते हैं, उनके पास ये अधिकार है और उनकी ड्यूटी भी है कि वो रिवोल्ट करें इस सरकार के खिलाफ और उसको ओवरथ्रो करें। और वो इस हद तक जा सकते हैं कि वो अपने रूलर को मार सकते हैं और उसको रिप्लेस कर सकते हैं नए रूलर के द्वारा। तो नए लोगों को कंसेंट दे सकते हैं, नए तरीके की सरकार फॉर्म कर सकते हैं, ये उनके पास अधिकार है जब उनका ये जो बनाया हुआ सिस्टम, वो जो बनाई हुई सरकार है, ये फेल कर जाए। उसके बाद बात आती है <coughs> ये तो पॉलिटिकल विचार चलते ही जाएंगे आगे। देखिए नया एक और इन्होंने बुक लिखी थी, एक लेटर, लेटर कंसर्निंग टॉलरेंस, ये रिलीजन के ऊपर बात आ जाती है। अब चर्च और स्टेट के बीच में जो रिलेशंस हैं, उसका जो सेपरेशन है, उसके ऊपर इनके क्या विचार थे, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इनको समझिए। इन्होंने कहा कि टॉलरेंस जो है वो इंडीड एक क्रिश्चियन वर्च्यू है। क्रिश्चियन वर्च्यू यानी क्रिश्चियनिटी में भी टॉलरेंस का एक बहुत महत्वपूर्ण है, महत्व है। आप जो पादरी हैं या चर्च है, कई बार रिलीजियसली इंटॉलरेंट हो जाता है, किसी दूसरे धर्म को दबाने की कोशिश करते हैं, तो ये चीज़ सही नहीं है। हम ऐसे नहीं हैं, हमारी क्रिश्चियनिटी के अंदर एक वर्च्यू है टॉलरेंस का, हमें दूसरे धर्मों के प्रति टॉलरेंट होना पड़ेगा। और स्पेशली इन्होंने जो सिविक एसोसिएशन थे, जो भी सरकारी जो उपक्रम था पूरा का पूरा समा, सरकार जो थी, उसको ये कहा कि सर, सरकार को कभी भी कभी भी लोगों की स्पिरिचुअल एंगल की तरफ जाना ही नहीं चाहिए, देखना ही नहीं चाहिए ज़्यादा कि ये कह रहे हैं आप कि ये धार्मिक है, ये धार्मिक है, ये धर्म के लोगों का जो मान्यता है ये सही है, ये गलत है, इन चीज़ों में आपको कभी नहीं पड़ना है। उनकी उपासना पद्धति है उसके ऊपर आपको कभी नहीं जाना है, नहीं तो आप कभी भी आम आदमी की सरकार नहीं बन पाएंगे, आप एक रिलीजन स्पेसिफिक गवर्नमेंट हो जाएंगे, है ना। तो उस तरीके से इन्होंने कहा कि सरकार को सिर्फ सरकार के कामों में काम करना चाहिए, सिविक्स में काम करना चाहिए, इसको स्पिरिचुअल एंगल में नहीं जाना चाहिए, वो छोड़ देना चाहिए पादरियों के लिए, चर्च के लिए छोड़ देना चाहिए। सेम चीज़ इन्होंने कहा चर्च को कि चर्च को आपको अपने जो डिपार्टमेंट है उसी के अंदर रहना चाहिए, दूसरी अथॉरिटी सिविक अथॉरिटी के अंदर आपको नहीं झांकना चाहिए। मतलब पावर का जो separation of church and state की इन्होंने बात करी कि रिलीजन का जो पावर है वो रिलीजन अथॉरिटी है उनके पास रहे, वो अपने रिलीजन के ऊपर काम करें, कोई दिक्कत नहीं है, और पावर जो सिविक अथॉरिटी है वो अपना काम करे, उनको उसमें एक दूसरे की टांग अड़ंगा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को एक्सटर्नल इंटरेस्ट के ऊपर काम करना चाहिए, बेसिकली ये कहा। एक्सटर्नल इंटरेस्ट क्या है? लाइफ्स लिबर्टी, जनरल वेलफेयर है, डेवलपमेंट वर्क है, इन सब पे ध्यान देना चाहिए, John Locke कहते हैं। चर्च को ये करना चाहिए कि वो इंटरनल इंटरेस्ट के ऊपर काम करे, सेल्वेशन जैसी चीज़ों पे काम करे, मतलब आपके इंटरनल सेंस के अंदर, इंटरनल सेल्फ के अंदर जो चीज़ें हैं उसके ऊपर काम करता है ना। धर्म बहुत ही पर्सनल चीज़ होती है, तो उसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि चर्च यहाँ जो एक्सटर्नल इंटरेस्ट है उसके अंदर अड़ंगा लगा रहा है और ये जो गवर्नमेंट है ये इंटरनल इंटरेस्ट के अंदर अपनी इच्छा जाहिर कर रही है कि किसको कौन सा धर्म फॉलो करना चाहिए, कौन सी चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, किसकी पूजा करनी चाहिए, कौन से फेस्टिवल्स को मनाना चाहिए, नहीं मनाना चाहिए, कौन से मतलब ट्रेडिशंस को फॉलो करना चाहिए। ये चीज़ें एक दूसरे के साथ नहीं इंटरलिंक्ड होनी चाहिए, दोनों को सेपरेट होना बहुत ज़रूरी है, ये इन्होंने कहा। और ये देखिए आइडिया बहुत ही आगे चल के जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन में बहुत महत्वपूर्ण आइडिया था ये चर्च और यहाँ पे गवर्नमेंट का जो स्टेट का जो सेपरेशन है वो। अब इसके अलावा उन्होंने कहा कि देखिए ये क्यों कहा, एक बात इसके बड़ा पीछे का कारण ये, ये था कि कोई भी मान लो मजिस्ट्रेट है और वो ये चीज़ करने की कोशिश करता है कभी-कभी अपने रिलीजियस होने की वजह से कि वो किसी दूसरे धर्म की प्रैक्टिस या उसके ट्रेडिशंस को कभी-कभी दबाने की या पुश करने की कोशिश करता है कि ये नहीं होने देना है, मतलब इनको एक तरह से दबाने की कोशिश की जाती है। तो दबाने की जब भी कोशिश की जाएगी तो वहाँ पे समाज में केओस आएगा, पीस नहीं रह सकती, लोग रिवोल्ट करेंगे और उस सरकार को ओवरथ्रो करने की कोशिश करेंगे वो पर्टिकुलर ग्रुप के लोग जिनके साथ भेदभाव हो रहा है। तो इसीलिए टॉलरेंस होना ज़रूरी है। आप अपने रिलीजन को फॉलो कीजिए, दूसरे को अपने रिलीजन को फॉलो करने दीजिए। तो मतलब कहीं ना कहीं सेकुलर आइडियाज़ की ये बात कर रहे थे, रिलीजियस टॉलरेंस की बात कर रहे थे हर तरीके से। चर्च को भी इन्होंने ये एडवाइस दी कि अगर कोई व्यक्ति जेन्युइनली क्रिश्चियनिटी को अपनाना चाहता है प्यार के थ्रू और उसके रास्ते, मतलब अपनी टीचिंग्स की वजह से, आपके आइडियाज़ की वजह से, तो बहुत अच्छी बात है, कन्वर्ट करे, आपको को, हमें कोई दिक्कत नहीं है और समाज को दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आप वॉयलेंस के थ्रू और उनको प्रोसिक्यूट करके ज़बरदस्ती उनका धर्मांतरण करते हैं तो ये चीज़ बड़ी ए, मतलब समस्या वाली है, इससे प्रॉब्लम क्रिएट होगी और इससे क्या होगी कि लोग चर्च के भी खिलाफ होंगे और सरकार ने उस चर्च को सपोर्ट किया तो सरकार के भी खिलाफ होंगे, क्योंकि लोगों से आप बेसिकली उनकी लिबर्टी छीन रहे हो, उनके धर्म को मानने की लिबर्टी को छीन रहे हो। तो इसीलिए हमेशा सरकार को तो अपने दायरे में रहना चाहिए, मतलब अपना जो काम है उनका डेवलपमेंट वर्क है, वेलफेयर वर्क है, उनको लाइफ लिबर्टी और प्रॉपर्टी को प्रोटेक्शन को इंश्योर करना है, ये इनको करना चाहिए। और चर्च जो है उसको अपने धर्म के दायरे में रहना चाहिए। जो लोग उनसे जिस तरीके की मदद इनर सेल्फ को सेल्वेशन के लिए लेने आते हैं उनकी मदद करनी चाहिए, बाकी एक दूसरे के बीच में अड़ंगा नहीं लगाना चाहिए। और उसके लिए उन्होंने तीन कारण दिए, अपने इन आर्ग्यूमेंट्स को सपोर्ट करने के लिए तीन कारण दिए। और वो तीन कारण क्या हैं, तीन रीजन क्या है। देखिए इन्होंने क्या कहा, individual can not divert control over their soul to secular forces as God does not appoint the magistrate. तो कोई भी इंडिविजुअल आदमी है, कोई भी, चाहे वो पादरी हो, चाहे कोई मजिस्ट्रेट हो, कोई सरकार का लीडर हो, उसको किसी ने, उसने, उसको भगवान ने अपॉइंट नहीं किया है, लोगों ने अपॉइंट किया है। तो भगवान ने अपॉइंट नहीं किया है तो वो कौन होता है ये बताने वाला कि आपको किस तरीके से अपने धर्म को मानना चाहिए, किस तरीके से आपको कौन से ट्रेडिशन को फॉलो करना चाहिए, कौन सी आपको एक तरीके से ए, क्या बोलते हैं इनको, रिलीजियस प्रैक्टिस को फॉलो करना चाहिए। तो ये सब चीज़ें नहीं होती तो उसको सेक्युलर रहना ज़रूरी है, उसको किसी का पक्षधर नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये कहा कि force can not create the change necessary for salvation because while it can cause obedience it can not change one's belief. देखिए, आप किसी को सेल्वेशन की बात करते हैं, किसी को मोक्ष की बात करते हैं, किसी को परम ज्ञान की बात बात कराते हैं और उसके ऊपर फोर्स भी लगाते हैं कि हम ज़बरदस्ती तुमको मुक्ति दिलाएंगे। क्या ऐसा हो सकता है? कोई आदमी इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगा? क्या उसका इनर सेल्फ इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगा? तो कभी भी जो इनर सेल्फ में जो चेंज है, जो व्यक्ति अपनी मतलब धार्मिक विचारधारा है उसको वो किसी के दबाव में आके नहीं मानने वाला है। हाँ, बेसिकली मान लो किसी ने ज़बरदस्ती कन्वर्ट कर भी लिया, कोई धर्म परिवर्तन भी कर लिया, लेकिन वो अंदर से क्या फील करता है वो खुद ही जानता है कि उसने क्यों किया है, किस दबाव में आके किया है। तो आप जो अचीव करना चाहते थे वो अचीव नहीं कर पाएंगे। आप अपने नंबर बढ़ा रहे हो, भले ही आप ये कह दो कि हमारे पहले इतने रिलीजन में लोग थे, हमने इतने लोगों को एक तरीके से धार्मिक दबाव डाल के उनका धर्म परिवर्तन करा दिया, धर्मांतरण करवा दिया, लेकिन क्या वो लोग सच में उस धर्म के साथ श्रद्धा रखते हैं? नहीं, वो दबाव में आए हैं और उनको सच्चे सेंस में आप उस धर्म में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हो, अपने आइडियाज़ को उन कन्वे नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए आपको प्रेशर भी बनाना पड़ा। ठीक है, कई बार क्या होता है, इसी वजह से ये मैंने इसी में बता दिया। तो कोई भी, हाँ, तीसरी बात ये कही कि क्योंकि जज तो किसी ने अपॉइंट किया नहीं है, आप कौन होते? कोई पादरी है, कोई चर्च का पादरी बन गया, कोई बहुत बड़ा पोप बन गया, या कोई किसी भी, मतलब यहाँ तो क्रिश्चियनिटी की बात हो रही है ना, क्योंकि वहाँ पे इंग्लैंड की बात चल रही है, मैं इस, मैं सिर्फ क्रिश्चियनिटी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे उसकी बात हो रही है। तो ये जो लोग हैं ये सेल्फ अपॉइंटेड हैं, ईश्वर ने इनको एक तरीके से अपॉइंट नहीं किया है, तो इनकी बातों के ऊपर विश्वास करना भी एक तरीके से हर आदमी के लिए वो नहीं है, ज़रूरी नहीं है, वो माने ही माने, क्योंकि वो रीजन करेगा, सवाल करेगा, इनके पास उसका जवाब हो भी तो वो कैसे मान ले, कैसे मान ले कि यही इंटरप्रिटेशन है, यही गॉड की इच्छा है। गॉड विल को मानने की बात ये लोग कहते हैं, उसका दावा करते हैं, लेकिन हम कैसे मान लें, क्योंकि गॉड ने तो इनको अपॉइंट नहीं किया, ईश्वर ने तो हमें आके नहीं बताया कि मैंने फ़लाने टेम्पल के अंदर या फ़लाने मतलब जो चर्च है उसके अंदर इस पादरी को अपॉइंट किया है। तो ये चीज़ रीजन के ऊपर आ जाती है। इसीलिए क्या कहते हैं अपने रिलीजियस व्यूज़ में कि अपना रिलीजन फॉलो करो, दूसरों को उसका फॉलो करने दो, रिलीजियस टॉलरेंस रखो, स्टेट को चर्च के साथ सेपरेट रखो, ये चीज़ें इन्होंने मेनली कहा।
अब बात करते हैं इनके लेटर ईयर्स की और इनके इन्फ्लुएंस की। तो अपने लास्ट के जो समय था उस समय थोड़े बीमार रहने लग गए थे। जेम्स सेकंड जब उसको ओवरथ्रो कर दिया था, उसके बाद जो ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ तब ये आके इंग्लैंड में फिर से बसे थे। लेकिन उस समय इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का जो समय था, कोयले से काफ़ी प्रोडक्शन हुआ करता था, तो काफ़ी ख़राब स्थिति थी सोचिए वहाँ पे। उस समय काफ़ी पॉल्यूशन हुआ करता था, तो पॉल्यूशन होने की वजह से इनको बीमारी भी होने लग गई थी, तो ये इंग्लैंड फिर इनको छोड़ना पड़ा कुछ समय बाद। लेकिन इसी दौरान इनकी, इनके कुछ पॉलिटिकल प्रोजेक्ट्स भी थे, क्योंकि जब ये ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ था तो पार्लियामेंट को राइट्स दिए गए थे, पार्लियामेंट को एक तरीके से अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बनाना था। तो उस समय इन्होंने इंग्लिश बिल्स ऑफ राइट्स में कंट्रीब्यूट किया, इसको मैन्युफैक्चर करने में, ड्राफ्ट करने में इन्होंने मदद करी कि एक ह्यूमन बीइंग्स के natural rights क्या होने चाहिए, इसके ऊपर बातचीत चली रही थी और ये इसके एक तरीके से व्याख्याता थे, तो इस इनको इनमें शामिल किया गया, इस टीम में शामिल किया गया। हालांकि जो रिलीजियस मैटर में जो टॉलरेंस पे इन्होंने जिस तरीके से बात की थी वो अभी तक चर्च ऑफ इंग्लैंड ने एक्सेप्ट नहीं करी थी और यहाँ की पार्लियामेंट भी उस तरीके से टॉलरेंस को, रिलीजियस टॉलरेंस को एक्सेप्ट नहीं कर पाई थी, इतना वो डेवलप नहीं हुए थे। <coughs> उसके बाद मैंने क्या कहा, क्योंकि इनकी हेल्थ बहुत ही यहाँ पे क्रिटिकल हो गई थी, तो फिर इनकी एक फ्रेंड थी डेमेरियस मैल्शम, इन्होंने कहा कि आप, ये खुद भी फिलोसोफर थी, कि आप हमारे साथ आगे शिफ्ट हो जाइए, एसेक्स में शिफ्ट हो जाइए, वहाँ पे इतना पॉल्यूशन नहीं है, वहाँ पे रहोगे आप, अपनी स्टडी करना आगे की, आपकी हेल्थ भी ठीक रहेगी। तो वहाँ पे ये शिफ्ट हो गए और आगे का जो समय है वहाँ पे इन्होंने वैसे ही बिताया। इनके दोस्तों में न्यूटन भी थे, देखिए न्यूटन की फ़िलोसॉफीज़ और उनकी चीज़ों को पढ़ते थे, उनके रिस्पॉन्स भी करते थे, उनकी आइडियाज़ को क्रिटिसाइज़ भी करते थे, जो भी दूसरे फिलोसोफर्स हैं उनको भी पढ़ते थे। लेकिन बाद में आगे आने वाले समय में डेमेरियस एक बार इनको अंतिम समय में बाइबल पढ़ के सुना रही थी, अक्टूबर 28 1704 में इनकी डेथ हो गई। तो ये था John Locke का जीवन। इनके जीवन में इन्होंने बहुत सारा जो काम किया, ये जो पॉलिटिकल वर्क इन्होंने फिलोसॉफिकल आइडियाज़ दिए, उनकी वजह से आने वाले समय में बहुत सारे देशों में ये नेचुरल राइट की जो बात हुई वो भी होने लग गई थी। और प्रॉपर्टी के राइट को भी काफ़ी सारे देशों में एक तरीके से ह्यूमन राइट जो है फंडामेंटल राइट की तरह देखा गया, लेकिन बाद में बहुत सारे देशों में इसको हटा दिया गया। हमारे देश में भी पहले राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट था। आपको पता है पहले सात फंडामेंटल राइट थे, अब छः हो गए हैं। सातवां फंडामेंटल राइट कौन सा था? Right to right to property. आप मुझे बस ये बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये कौन से आर्टिकल में लिखा गया था जिसको बाद में हटा दिया गया और कब हटाया गया, ये बताइएगा। तो वो तो मैं बता दूं फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में हटाया गया, लेकिन कौन से आर्टिकल में था ये बताइए, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.